Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है एक ऐसे बहतरीन स्टॉक की जो आपको गिरते हुए मार्केट में भी काफी अच्छे रिटर्न्स दे कर जा सकता है मुझे लगता है ये पर्टिकुलर इंडस्ट्री आपके फोकस में होनी चाहिए और ये स्टॉक आपको एक मल्टी बैगर बनता हुआ दिखाई दे सकता है in coming months and years So before starting the video, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए है तो please make sure to hit the subscribe button and do like this video चलिए, सीधा बात करते हैं उस स्टॉक की जहाँ पे मुझे potential दिखाई दे रहा है और उसका नाम है TD Power Systems Limited आप देख सकते हैं ये जो particular company है ये generators और motors बनाती है और साथी साथ ये particular company not only wind energy, hydro energy, thermal energy बाकी की और भी important industries में काम करती है आप देख सकते हैं ये particular industry किस-किस industry से associated है और जहाँ पे भी heavy machinery का use होता है उन particular machinery में जितने भी motors लगते हैं वो TD Power System के दोवारा generate किये गए होते है साथी साथ मैं आपको बता दूँ इस particular company का जो result है वो कुछ हफते पहले ही आया था और आप देख सकते हैं जो company का result है वो काफी अच्छा आता हुआ हमें दिखाई दिया है on year on year basis as well as quarter on quarter basis आप देखेंगे quarter on quarter basis पे यहाँ पे 205 करोड के sales से 250 करोड की sales की है company ने और साथी साथ 10% का rise दिखाया है year on year sales में जो company का net profit है वो भी काफी चांदार बढ़ते हुए दिखाई दिया है हमें आप देख सकते है year on year basis पे 39% का jump है और साथी साथ quarter on quarter basis पे भी 20 करोड से 35 करोड का हमें profit यहाँ पे देखने के लिए मिला मुझे लगता है कि जब इतने global headwinds थे जब इतना inflation market में चल रहा है उसके बाद भी अपने margins को ऐसे maintain करना और अपनी result को इतने भैतरीन तरीके से पेश करना इस वन अफ तर रीजन कि TD power system आज अपने 52 week high के पास trade करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है आप देखेंगे यह है TD power system limited की company और इसका जो current market price चल रहा है वो है 207 रुपे का और आज के दिन यह particular stock 6.84% up है मुझे लगता है इस particular company में अभी सिर्फ party शुरू हुई है और यह particular stock आपको और भी उपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है जो company का market cap है वो अभी 3,229 करोर रुपीज का है काफी छोटा market cap है जिसके वज़े से इस particular company में growth अच्छी हो सकती है साथ ही आप देखे जो return on capital employed है 21.5 का है और ROE return on equity भी 16.9 की आपको दिखती है one of the best thing about this company है कि इस particular company पे कोई भी करजा हमें दिखाई नहीं देता है जो again हमारा काफी अच्छा विश्वास और आप भरोसा रख सकते है कि आगे जाके इसका जो margin है या जो profit है वो interest में नहीं जाएगा आप देख सकते हैं यह है इसका one year का chart और अगर आप इसका one year का chart देखे तो यह बिलकुल एक uptrend शो कर रहा है और सिर्फ ऊपर ही जाता हुआ आपको दिखाई दे रहा है साथ ही साथ आप देखेंगे इस particular company के जो comparison में peers है उनके comparison में भी यह particular company काफी ही fairly value पे trade करती हुई हमें दिखाई दे रही है साथ ही साथ अगर आप इसके yearly profit और loss की बात करें तो company ने इस March 2023 में आप देख सकते है highest ever profit generate किये है 97 करोर रुपीज के और साथ ही साथ इस particular company का जो operating profit है और operating margin है वो भी highest होता हुआ हमें दिखाई दिया है 130 करोर and 15% जो company का shareholding pattern है वहाँ पे आप देखेंगे कि company के promoters ने पिछले कुछ सालों में अपने stake को equal रखा है however FIS में यहाँ पे increase हुआ है and DIS में भी यहाँ पे एक bulk increase देखा गया है इस particular company के stake में in March 2023 quarter मुझे लगता है कि आने वाले time पे आप इसमें और भी increase देख सकते है जिस particular या जिस तरीके से ये company अपने performance या financial results दिखा रही है तो सीधा आप मैं आपको लेके चलता हूँ TD Power System के chart पे तो मैं आपको यहाँ पे एक बहुत important चीज दिखाना चाहता हूँ आप देख सकते है जो एक company है वो एक uptrend में follow कर रही है या एक uptrend channel में चल रही है अगर मैं आपको channel दिखाना चाहूँ तो आप यूँ समझ लीजिए कि ये particular stock यहाँ से एक uptrend move पे ही अभी तक चल रहा है और ये इस particular channel को break नहीं कर रहा है However, अगर मैं इस channel को हटा भी दूँ तो आप खुद देख सकते है जो एक particular company है ये higher high and higher low formation बना रही है आप देख सकते हैं यहाँ से 158 के level से ये stock उपर गया था फिर 181 गया इसने फिर higher low बनाया 166 पे फिर उपर गया 203 पे फिर यहाँ से higher low बनाया 188 पे फिर उपर गया 208 दस तक और अब भी ये particular stock अपने 20 day moving average 194 पे higher low बनाके आज काफी अच्छा उपर गया है तो मुझे लगता है कि ये particular stock आपको आने वाले time पे काफी अच्छे return दे सकता है और अगर ये ऐसे ही result पेश करता रहा तो इसके जो target हो सकते है वो 400 तक के भी हो सकते है in coming years आपको मैं बता दूँ कि ये particular stock में मैंने personally entry कर ली है और इस stock का जो breakout है वो आता है 210 रुपे के उपर जो होता है इसका 52 weeks high तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये जो particular company ने यहाँ पे multiple time resistance लिया है इस particular level से तो मुझे लगता है 210 के उपर जैसे ये particular stock निकलेगा आपको एक काफी अच्छा up move दिख सकता है 20 point का इस particular stock में पहुती short term traders जो आप इस particular stock को 240 रुपे तक भी लेके जा सकता है however मुझे लगता है कि अगर आपने इस particular stock में entry लेनी है तो आपका जो stop loss है वो 20 days moving average के साथ trail होना चाहिए ये मेरा firm believe है कि आपको 20 days moving average के साथ चलना चाहिए because ये एक अच्छी pattern form कर रहा है और अपने 20 days के moving average को break नहीं कर रहा है अगर ये 20 days के moving average को break कर देता है तो sentiment इसमें थोड़े से negative हो सकते है इसलिए मैं आपको यहाँ पे जो SL दिया है वो day closing का 190 का दिया है जो इसका current 20 days moving average चल रहा है fine तो आपका जो stop loss हो जाता है इस particular stock के लिए तो आप यूं समझ लीजिए आप इस particular company में stop loss लगा सकते है 8% का और आप इसको long के लिए खेल सकते है for the target of 250, 80 and further 300, 320 तक भी ये stock आपको जा सकता है disclaimer ये जो मैं video बना रहा हूँ ये सिर्प educational purpose के लिए है please make sure to take advice from your financial advisor मुझे लगता है ये chart pattern काफी अच्छा दिख रहा है और ये stock काफी positive trend में है जिसके वज़े से आपको सीख मिल सकती है कि कैसे आप एक trend को find कर सकते है या up trend को find कर सकते है market में आपको मैं loss ना करने का rule भी बता देता हूँ या अगर आपको कोई loss हो रहा है किसी stocks में तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि try कीजिए का जो आपका stop loss हो at max 10% पे हो 10% से जादा अगर आपको loss किसी भी company में नहीं जेलना चाहिए this is what I am telling you because आपको अपना hardened money या hardened capital को save करना चाहिए अगर आपको लगता है कि कोई stock में breakdown हो चुका है तो please उसमें से loss बुक करना भी सीखे और साथी साथ profits को भी time to time बुक करना सीखे आप देख सकते हैं further अगर मैं आपको इसको weekly time frame पे दिखा हूँ एक flag and pole pattern form हुआ है जो कि आपको 160 से लेके 208 तक गया था उसके बाद ये stock पिछले तीन हफतों से sideways था और अब इसने ये 190 से 210 के channel का breakout देना start कर दिया है तो मुझे लगता है कि यहां से आपको और भी बड़े target दिख सकते है TD power system में similarly इसी sector की कुछ companies है जैसे की servo tech power system और साथ में schindler electric infrastructure ये दो companies भी मुझे काफी अच्छी लग रही है इस पूरे ही sector में एक तरफा तेजी है आप देख सकते हैं ये particular company जो servo tech power system है उसमें तो आज I believe upper circuit लगा है और ये इसका जो high है वो है 108 रुपीज का जहां पे इसने 52 weeks पे closing दी है however मुझे लगता है इस company का PE काफी जादा है तो इसमें थोड़ा सा risk reward बढ़ जाता है इसलिए मैंने इस particular company को नहीं चुना बलकि TD power systems को चुना है और साथ ही साथ schneider electric भी काफी अच्छा लग रहा है यह company भी अपना reversal दिखा रही है और आप देख सकते हैं इसका stock PE 54.6 का है however इस company में debt है तो इसको मैंने इस बज़े से भी discard किया था या pick नहीं किया था TD power system के against अगर आप देखें तो यह particular stock भी पिछले 5 साल के highs को cross कर चुका है इसमें एक opportunity आई थी 200 रुपे के level के ऊपर जहांपे इसने multi-year breakout दे दिया था but अब इसकी rally थोड़ी निकल चुकी है plus यह थोड़ा सा debt में है और ज़्यादा PE पे trade करता है however आप फिर भी इस particular stock को focus में रख सकते हैं और इस particular company को भी लेने के बारे में सोच सकते हैं इस particular sector से तो यह था कुछ important चीज़े जो मैं आपके साथ discuss करना चाहता था और यह था वो stock जो मुझे लगता है कि आने वाले time पे आपको और भी अच्छा return दे के जा सकता है तो आप please make sure करें कि आप अपने financial advisor से एक बार discuss कर ले before making any sort of investment in the stock market और happy investing thank you